Hello students, welcome to our channel. Class eight term two exam 2022 काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं, बस आप पेशेंस के साथ देखिएगा तब यहाँ पर अच्छा से समझ में आएगा। अंत तक पूरा देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और यहाँ पर पीडीएफ भी मिल जाएगा इसका, इसलिए पहले तो पेशेंस के साथ पूरा समझ लीजिए कि क्वेश्चन को, ठीक है। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर वन, चैप्टर का नाम है किशोरावस्था की ओर। पहला क्वेश्चन एक पुरुष हार्मोन का नाम एवं कार्य बताइए। देखो पुरुष हार्मोन मैंने ऐसा हार्मोन जो पुरुष में पाया जाता है उसको पुरुष हार्मोन कहते हैं, तो इसका नाम है टेस्टोस्टेरॉन। ये जो ये जो हार्मोन होता है पुरुष के अंडकोश में पाया जाता है और ये हार्मोन पुरुष की हर पुरुष में, में होता है ये हार्मोन, और हर पुरुष के लिए बहुत ही ज़रूरी यह हार्मोन है। इसका क्या नाम है? टेस्टोस्टेरॉन। यानी अगर ये अगर ये हार्मोन का किसी पुरुष में कमी हो जाता है तो काफ़ी बीमारी पैदा होता है। जैसे ये हार्मोन क्या करता है, हमारे मसल्स मास को बढ़ाता है, हमारी हड्डियों को मजबूत और हेल्दी रखता है, स्पर्म का प्रोडक्शन को ठीक करता है। जैसा यहाँ पर बताया जा रहा है कार्य क्या है, शुक्राणु का विकास, यानी जो स्पर्म है, शुक्राणु है, उसका प्रोडक्शन को ही मैनेज करता है, बढ़िया रखता है उसको ठीक से। अगर इसका कमी होता है तो काफ़ी प्रॉब्लम झेलना पड़ सकता है। यहाँ पर दूसरा नंबर है, इनमें से कौन सा गुणसूत्र शिशु का लिंग नर निर्धारण करता है, एक्स एक्स अथवा एक्स वाई। तो यहाँ पर याद रखिएगा, अगर एक्स एक्स जोड़ा बनेगा तो हंड्रेड परसेंट आपका मादा होगा और अगर एक्स वाई बनेगा तो हंड्रेड परसेंट नर होगा। तो यहाँ बोला इनमें से कौन सा गुणसूत्र शिशु का लिंग नर निर्धारण करता है, तो इसका सही आंसर होगा एक्स वाई। तीसरा नंबर है, गोइटर का मुख्य लक्षण क्या है? गोइटर का मुख्य लक्षण गले का फूलना। चौथा नंबर है हमारा, ये सारा क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एडम्स एप्पल क्या है? लड़कों का स्वर यंत्र लड़कियों की अपेक्षा बड़ा हो जाता है और गले के सामने उभरा हुआ दिखाई देने लगता है, इसे कंठमणि या एडम्स एप्पल कहते हैं। आयोडीन युक्त नमक का इस्तेमाल खाने में करने के लिए क्यों कहा जाता है? आयोडीन युक्त नमक नमक का आयो एक्चुअली नमक गलती से बोल दिए, आयोडीन युक्त नमक का इस्तेमाल खाने में करने के लिए क्यों कहा जाता है? आयोडीन युक्त नमक का इस्तेमाल आयोडीन की कमी को रोकने के लिए किया जाता है। ये समान समान ही होता है, ये समान नमक ही होता है जिसमें बहुत थोड़ी सी आयोडीन मिला दी जाती है। ऋतुस्राव क्या है, वर्णन करें। गर्भाशय भी निषेचित अंडाणु को प्राप्त करने की तैयारी करता है। गर्भाशय की दीवार मोटी तथा स्पंजी हो जाती है, लेकिन निषेचन ना होने पर यह धीरे धीरे टूटती है और रुधिर व म्यूकस के रूप में योनि मार्ग से बाहर निकलती है। इस प्रक्रिया को रजोधर्म या ऋतुस्राव कहते हैं। किशोरावस्था किसे कहते हैं? किशोरावस्था 11 से 18 वर्ष के बीच की मानी जाती है, यानी कितने उम्र के? 11 से 18 वर्ष के बीच की मानी जाती है। इस अवस्था में किशोर एवं किशोरी में नाना प्रकार के शारीरिक और मानसिक, यानी ये जो अवस्था होता है बहुत सारा रोग भी पैदा होता है। जैसे आप देखेंगे दाना वाना भी निकलता है बाज़ दफ़ा। इस अवस्था में शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक संवेग, संवेगात्मक संवेगात्मक परिवर्तन होता है। मनुष्य के जीवन काल में, मनुष्य के जीवन काल की विभिन्न अवस्थाओं को लिखें। जीरो से पाँच वर्ष की उम्र में को शैशवा, शैशवावस्था कहते हैं। छः से दस उम्र की, वर्ष की उम्र को बाल्यावस्था कहते हैं और ग्यारह से उन्नीस वर्ष तक की उम्र को किशोरावस्था, फिर युवावस्था तथा इसके बाद की अवस्था को प्रौढ़ावस्था कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में कह रहा है गौण लैंगिक लक्षण किन्हें कहते हैं? युवावस्था में लड़कियों में स्तनों का विकास होने लगता है तथा लड़कों के चेहरे पर दाढ़ी मूछ आने लगती है। ये लक्षण लड़कियों को लड़कों से पहचानने में, ये ये लक्षण ये लक्षण लड़कियों को लड़कों से पहचानने में सहायता करते हैं। इन्हें गौण लैंगिक लक्षण कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन में हार्मोन क्या है? हार्मोन रासायनिक पदार्थ होते हैं जो जीवों की गतिविधियों का समन्वय करते हैं और विकास भी कराती हैं। वे अंतःस्रावी ग्रंथि के माध्यम से हमारे शरीर में विशेष ऊतकों द्वारा स्रावित होते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, आपको पता है टेस्टोस्टेरोन क्या है ये? क्योंकि ये पुरुष में पाया जाता है और एस्ट्रोजन का कार्य बताएं। टेस्टोस्टेरोन पुरुष में सहायक लैंगिक अंगों तथा द्वितीयक लैंगिक लक्षणों जैसे दाढ़ी, मूछ तथा आवाज़ को नियंत्रण नियंत्रण करता है। और एस्ट्रोजन जो होता है वो स्त्रियों में पाया जाता है। याद रखिएगा, स्त्रियों में सहायक लैंगिक अंगों तथा द्वितीयक लैंगिक लक्षणों जैसे स्तन, ग्रंथि, ग्रंथियाँ, ग्रंथियों केश विन्यास तथा आवाज़ नियंत्रण, आवाज़ को नियंत्रण करता है। जनन हार्मोन के उत्पादन का नियंत्रण किस ग्रंथि के हार्मोन द्वारा किया जाता है? तो याद रखिएगा, जनन जो हार्मोन के उत्पादन का नियंत्रण पीयूष ग्रंथि द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नर तथा मादा जनन हार्मोनों के नाम लिखिए। नर हार्मोन याद रखिएगा, नर मतलब जो पुरुष, पुरुष में जो हार्मोन पाया जाता है उसका नाम है टेस्टोस्टेरोन। अभी तो हमने बताया था उसके अंडकोश, पुरुष के अंडकोश में ये पाया जाता है। मादा हार्मोन यानी एस्ट्रोजन एवं प्रो, प्रोजेस्ट्रॉन, याद रखिएगा ये मादा हार्मोन यानी आपका किसमें, स्त्री में पाया जाता है। ठीक है, मनुष्य में लिंग निर्धारण को समझाइए। जब एक्स गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज बनते हैं, यानी कि एक्स गुणसूत्र वाला जो शुक्राणु है और अंडाणु ये दोनों मिलकर क्या बन रहा है, निषेचन होता है। उसके बाद क्या होता है, युग्मनज बनता है। युग्मनज में दो गुणसूत्र एक्स एक्स मिलकर मादा शिशु में विकसित हो, होगा। जब एक्स एक्स मादा मतलब क्या लड़की में विकसित होगा। जब वाई गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज में दो गुणसूत्र यानी क्या हमारा एक्स वाई मिलकर नर शिशु में विकसित होगा। नर मतलब वही जो लड़का है उसमें विकसित होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में है एड्स किस विषाणु द्वारा होता है? एड्स और एचआईवी का पूर्ण रूप लिखें। तो एड्स जो है एचआईवी नामक विषाणु से होता है। एड्स का फुल फॉर्म क्या है? Acquired immuno deficiency deficiency syndrome. और एचआईवी का फुल फॉर्म क्या है? Human immuno deficiency virus. Question number fifteen में है यौ यौवनारंभ के समय यौवनारंभ आरंभ के समय होने वाले शारीरिक परिवर्तनों की सूची बनाएं। तो इसमें क्या-क्या परिवर्तन आता है, जैसे लंबाई में वृद्धि है, शारीरिक आकृति में परिवर्तन है, आवाज़ में परिवर्तन है, जनन अंगों का विकास है। तो यहाँ पर हमने इस चैप्टर से क्वेश्चन नंबर वन से लेकर फिफ्टीन तक आपको क्लियर ढंग से बता दिया, ठीक है। वीडियो को फटाफट लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप इसका पीडीएफ चाहते हो, अगर पीडीएफ चाहते हो तो टेलीग्राम का लिंक गिवन होगा, इंस्टा सॉरी डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर आप आराम से पहले तो फॉलो कर लो वहां पर, और आराम से आपको वहां पर लिंक मिल जाएगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और पूरा सपोर्ट करें, ठीक है। Thanks for watching this video.